हेलो फ्रेंड्स, welcome to my channel simple creation by Anita Singh. आज के इस वीडियो में मैं आपको ग्लास नैक कटिंग और स्टिचिंग दोनों बताऊंगी। जो ग्लास नैक होता है हमारा ऊपर से चौड़ा होता है और नीचे से उसकी विड्थ कम होती है, तो इसलिए इसे ग्लास नैक कहते हैं। साथ ही साथ मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगी कि आप किस तरीके से ये पट्टी बिल्कुल फिनिशिंग के साथ और ये piping बना सकते हैं, वो भी एक ही बार में बहुत कम समय में। तो शुरू करते हैं। ये मैंने अपने फैब्रिक को पेस्टिंग के साथ पेस्ट कर लिया है। अगर आपको पेस्ट किस तरीके से करते हैं फैब्रिक को ये देखना है तो आप मेरी square neck cutting की वीडियो देख सकते हैं। तो, तो यहाँ पर जो मेरी इसकी पेस्टिंग की जो विड्थ है वो साढ़े चार इंच है और जो इसकी लंबाई है वो ग्यारह इंच है। यहाँ पर मेरी नेक की जो विड्थ है वो तीन इंच है। आप इसे अपने अकॉर्डिंग सवा तीन, साढ़े तीन, पौने चार बढ़ा सकते हैं, ठीक है। और एक इंच मैं यहाँ पर इसकी पट्टी के लिए लूँगी, ठीक है। अब यहाँ से तीन इंच से जो हमने मार्क किया है, जितनी भी आपकी नेक की लेंथ हो, यहाँ पर मेरी नेक की लेंथ नौ है, आपकी ये दस भी हो सकती है, ग्यारह भी हो सकती है, तो आप अपने अकॉर्डिंग ले सकते हैं, ठीक है। और फिर साढ़े नौ पर यहाँ पर मार्क करूँगी। हाफ इंच हम इसमें एक्स्ट्रा लगाते हैं, ठीक है। जो शोल्डर दबाव का जाता है उसके लिए हाफ इंच एक्स्ट्रा लेते हैं। और यहाँ से एक इंच, साढ़े नौ हो गया, साढ़े दस पर एक मार्क करेंगे, ये हमारा पट्टी का मार्क हो गया। और हाफ इंच हमारा जो कपड़ा दबाव आएगा उसके लिए हम हाफ इंच का मार्क लगाएंगे। अब इन मार्कों को सीधा कर देंगे। अब यहाँ से हमने तीन इंच इसकी ऊपर से चौड़ाई ले रखी है नेक की, तो यहाँ से जो हम अपनी चौड़ाई लेंगे वो कम लेंगे ताकि हमारे ग्लास गले की शेप आ सके। तो यहाँ से मैं इसे ढाई इंच लूँगी, आधा इंच कम। अब मैं इसको इस तरीके से मिला दूंगी, इसको इस तरीके से मिला देंगे और एक इंच का मार्क यहाँ से लगा देंगे, हाफ इंच का मार्क यहाँ कर देंगे और ये हाफ इंच को इस तरीके से स्ट्रेट कर देंगे। अब ये जो यहाँ से एक्स्ट्रा है इसको हम कट कर देंगे। अभी हमारी ग्लास गले की कटिंग हो चुकी है, तो अब हमें इसे कुछ नहीं करना है। गरारी से हमें मार्क, ये जो हमारी लाइन आ रही है, ठीक है, इस लाइन पे हमें इसे गरारी चलानी है और एक गरारी हम यहाँ से स्टार्ट करेंगे, इस तरीके से मार्क पर लेके आएंगे। इस तरह से गरारी चलाने से आपका जो मार्क है वो बैक साइड में भी आ जाता है और बैक साइड में हमें मार्क करने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। मैं आपको बताती हूँ कि आप इसे किस तरीके से फोल्ड करेंगे ताकि आपको फोल्डिंग में प्रॉब्लम ना आए। इस तरह से फैब्रिक को खोलेंगे, ठीक है। अब ये जो हमने हाफ इंच का यहाँ पर मार्क कर रखा है, ये वाली साइड आपको दिखाई नहीं दे रहा होगा, बट आपको अपने फैब्रिक पर क्लियर दिखाई देगा, ठीक। इस हाफ इंच के मार्क को हम इस तरीके से, जो हमने लाइन कर रखी है, इस तरीके से, चाहे तो आप हाथ से इस तरीके से क्लिच कर सकते हैं या फिर आप इस पे आयरन भी कर सकते हैं। तो एक बार हम इसको इस तरीके से क्लिच कर देते हैं।
ये देखिए, जो ये हमने गरारी से मार्क कर रखा है, इससे बड़ी आसानी से अपने आप ही ऑटोमेटिक फोल्ड हो रहा है। ठीक है, इस तरीके से हम इसे एक बार आयरन से सेट कर देंगे। हम आयरन से इस तरीके से सेट कर देंगे तो ये अच्छी तरह से बैठ जाएगा। तो ये साइड में हमने इसे आयरन कर कर फोल्ड कर लिया है। अब हम इसे नेक पर अटैच करेंगे। तो सबसे पहले तो हम अपनी कुर्ती में सेंटर लाइन बना लेंगे। आप इसे आयरन करके भी बना सकते हैं। यहाँ पर सेंटर नॉच कर दीजिए, ठीक है, सेंटर नॉच कर दीजिए ताकि आपको पता रहे कि ये आपका मिड पॉइंट है कुर्ती का। अब यहाँ पर आपको एक चीज़ का खास ध्यान रखना है कि हमें जो ये नेक है इसकी जो पट्टी है हमें front साइड में चाहिए, तो इसके लिए हम अपना कुर्ती के पीस को उल्टा रखेंगे, ठीक है। तो ये मेरा कुर्ती का उल्टा पीस है और ये मेरा front साइड है। तो front साइड को हम नीचे रखेंगे और बैक साइड को हम ऊपर रखेंगे। इस तरीके से ये जो हमारा पेस्टिंग फैब्रिक है इसको हम इसके साथ अटैच करेंगे। बिल्कुल सेंटर नॉच को सेंटर नॉच से मिलाते हुए इसे एक लंबी स्टिच दे देंगे। आप चाहे तो यहाँ पर लंबी स्टिच दे सकते हैं या फिर पिन से अटैच कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पर इसे पिन से अटैच कर दूंगी। पिन अटैच करने के बाद ये जो हमारी stitching लाइन है इस पर हम स्टिच करेंगे। इस तरह से ये हमारी ग्लास गले की stitching हो चुकी है। अब हम यहाँ से क्वार्टर इंच छोड़कर इसको कटिंग कर देंगे। कटिंग करने के बाद ये जो हमारे यहाँ पर स्क्वायर आ रहा है इसको हम यहाँ पर नॉच कर देंगे। इसमें हमें ज़्यादा नॉचेस मार्क करने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि ये हमारा ग्लास गला है तो ग्लास गले में खाली दो ही स्क्वायर पॉइंट आते हैं, तो हाँ, जहाँ पे स्क्वायर पॉइंट आएगा हमें वहीं पर कट करना है। अब हम इसे टर्न कर देंगे। इसको हम अपने front साइड में इस तरीके से टर्न करेंगे। अब हम इस पट्टी को पलटते हुए यहाँ पर piping भी बनाएंगे साथ के साथ, ठीक है। तो piping बनाने के लिए हमें कुछ एक्स्ट्रा एफर्ट करने की ज़रूरत नहीं है। बस ये जो हमारा हमने कट किया है पाव इंच जो एक्स्ट्रा हमारा आया है उसको हमें इस तरफ से रखना है, अपने नेक के इस तरफ नहीं रखना है, इस तरफ रखेंगे तो जो हमारी piping है ग्रीन कलर की वो हमारी निकल कर आ जाएगी। आपको जितना भी piping निकालना हो आप यहाँ से निकाल सकते हैं और जितनी भी आपको piping चाहिए उतनी piping आप यहाँ पर निकाल लेंगे। अब यहाँ पे स्क्वायर पे आके हमें स्क्वायर पॉइंट तक आना है और उसके बाद आराम से इसको इस तरीके से टर्न करना है।
यहाँ से भी हम इसको इस तरीके से पट्टी को नीचे ग्रीन की तरफ करेंगे और इस तरीके से ये piping को निकालेंगे आराम से। तो इस तरीके से हमारी piping ग्रीन कलर की निकल कर आ जाएगी। यहाँ कोने वाले पॉइंट में बड़े ध्यान से आपको करना है, ठीक है। इस तरीके से पहले एक साइड की piping को हम निकालेंगे, फिर इस तरीके से ये दूसरी साइड की piping भी निकाल लेंगे। तो ये बहुत आराम से बन जाएगा, ठीक। इस तरह से हमारी ये piping निकल कर आ गई है। अब ये जो किनारी है, आप चाहे तो यहाँ पर भी piping लगा सकते हैं, अगर आप लगाना चाहें या किसी तरीके की कोई मोती वाली लेस लगाना चाहे तो यहाँ पर अटैच कर सकते हैं। बट यहाँ पर मैं कुछ अटैच नहीं करूँगी, मैं इसको सिंपल जस्ट स्टिच कर दूँगी। पहले हम इसे अपने जो हमने नेक की शेप दे रखी है उसके अकॉर्डिंग इसको पिन अप कर लेंगे ताकि हमारी सिलाई इधर उधर ना हो, ठीक है। इस तरीके से हमारा नेक सेट रहेगा। अब हम यहाँ पर लब की सिलाई चला देंगे। इस तरीके से नेक को होल्ड करेंगे। इस तरह से हमारा ये बैक नेक तैयार है, ग्लास गला बनकर हमारा तैयार है। तो इस तरीके से आप भी ग्लास गला बना सकते हैं। ग्लास गले में जो मेन बात होती है वो होती है उसकी चौड़ाई। तो ये ऊपर से चौड़ा होता है और नीचे से इसकी चौड़ाई जो है वो कम होती है, ठीक है। यहाँ पर मैंने पाँच इंच इसकी चौड़ाई नीचे से ली है और छः इंच ऊपर से ली है। तो आप इसकी जो चौड़ाई है नीचे से उसे कम कर सकते हैं और जो विड्थ है वो अपनी अपनी बॉडी के अकॉर्डिंग इसकी विड्थ को बढ़ा सकते हैं। जितना आप नॉर्मल लेते हैं उतना आप ले सकते हैं। आप देख सकते हैं कि ये front में मेरे इस तरीके से है और बैक साइड में अगर आप देखेंगे तो बैक साइड में भी हमारा कोई वर्क नहीं है। जो तुरपाई करने के लिए हमारा होता है नेक में वो यहाँ पर नहीं है क्योंकि हमने इसे front में लिया है। तो ये हमारा नेक पूरी तरह से तैयार है। अपनी नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको इसी कुर्ती में जिप अटैच करना बताऊंगी कि आप किस तरीके से इनविजिबल जिप को अटैच कर सकते हैं। तो अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो मेरी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें, बेल आइकन पर क्लिक करना ना भूलें। अभी के लिए थैंक्स फॉर वॉचिंग, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।